Icici bank limited के अंदर हमारे सभी लेवल, यानी जो मैंने आपको 590 के फाइनल टारगेट बता दिए थे, ये लेवल अचीव होने के बाद मैंने Icici Bank के ऊपर वीडियो अपलोड नहीं किया। पिछली बार मैंने एक सपोर्टेड वीडियो अपलोड कर दिया था, जो भी ऊपर लेवल पे बाई करके चल रहे थे 640 लेवल फाइनल लेवल लेके चल सकते हैं। इससे ज़्यादा Icici Bank से हम लोग कुछ एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं दोस्तों, कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि Icici Bank एक रैली वाला स्टॉक है। आप compare to Axis bank, compare to हमारा इंडसइंड बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक, ये उस लेवल के बड़े बड़े स्टॉक्स है दोस्तों, पर इस लेवल पे कम रेट में मिल रहे हैं, इसीलिए भी स्टॉक्स के अंदर रैली एक ही बार देखने को मिलती है। रिवर्सल ट्रेंड होता है तो फिर रिवर्सल ट्रेंड देखने को मिलता है। उस तरीके से Icici bank, Axis bank, SBI उतना नहीं भागेगा, पर नॉर्मली ट्रेड कर लेता है दोस्तों। पर अभी के लिए जो पीएसयू पे जो इन्फॉर्मेशन आया है उसके अकॉर्डिंग ही पीएसयू बैंक्स भागी है, वरना उन लोगों को उतना बड़ा रैली देखना इम्पॉसिबल होता था दोस्तों। तो चलिए पहले तो हम लोग Icici Bank पे बात कर लेते हैं। तो देखिए Icici Bank के अंदर सस्टेनेबिलिटी लेवल कैसे पकड़े, उस सस्टेनेबिलिटी के लेवल के नीचे स्टैंडर्ड प्रॉफिट सपोर्ट कैसे पकड़े, तो इसके अंदर बाइंग करते हैं तो कौन से लेवल पे बाई कर कर कहाँ पे एवरेज स्ट्रेटेजी मेंटेन करना है, कैसे लेवल पकड़ के चलना है, आप सभी को आगे चल के वीडियो में कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए बता दूंगा। और एक बात और, आगे चल के जो भी लेवल्स मैं बताने वाला हूँ तो बस आपको काम एक ही करना है। अभी आप अपना फ़ोन निकालिए, फ़ोन के अंदर वॉच लिस्ट लगा लीजिए, जो भी लेवल मैं बताने वाला हूँ Icici Bank में आपको देखने को मिली तो आपको एंट्री भी करना है, स्ट्रैटेजी भी मेंटेन करना है दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Icici Bank. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Icici Bank का ये वन डे का कैंडल चार्ट है दोस्तों, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। अगर आप देखेंगे एमएसीडी के अंदर मूवमेंट नहीं देते हुए, एमएसीडी के अंदर मूवमेंट नहीं देते हुए जो ब्रेकआउट्स हुए हैं, इस ब्रेकआउट्स का ही सपोर्ट पकड़ते हुए स्टॉक जो रैली पकड़ा है, रैली के अंदर अगर हमें क्लोजिंग देखने को मिली रैली की, तो दोस्तों इसके अंदर 50% क्लोजिंग रैली में देखने को मिलेगी, क्योंकि ये जो ब्रेकआउट हुआ है इस लेवल पे स्टॉक इसे ब्रेक कर रहा है, इसके लिए लोअर ट्रेंड पे चल रहा है। और आगे चल के अगर इसे आधा से आधा भी क्लोज करने की कोशिश करा तो स्टॉक के अंदर हमें 570 लेवल रिवर्सल ट्रेंड तक देखने को मिलेंगी। तो ये 570 लेवल कैसे देगा पता है? स्लो पॉइजन के जैसा देगा, यानी धीरे लगेगा हमें स्टॉक ऊपर जा रहा है पर इनिशियली स्टॉक नीचे जाता है दोस्तों। ये स्लो पॉइजन होता है, ये काफ़ी स्टॉक्स के अंदर इस्तेमाल करा जाता है ये स्ट्रैटेजी। तो ये स्ट्रैटेजी कैसे इस्तेमाल होता है अगर आप देखेंगे तो आरएसआई जो है वो 60 टू 40 कंसोलिडेशन लेवल में ट्रेड हो रहा है और ये इसके अंदर ही ट्रेड होता हुआ स्टॉक को छोटा छोटा बनाते जाएगा। यानी अब 611 लेवल पे इसी कंसोलिडेशन लेवल के अंदर वो 590 भी बना सकता है, 570 भी बना सकता है, 540 भी बना सकता है।
बड़े स्टॉक को छोटा करना, छोटे स्टॉक को बड़े लेवल पे लेके जाना इस कंसोलिडेशन लेवल में ही होता है दोस्तों। तो अगर ये कंसोलिडेशन 40 ब्रेक कर गया, पर सपोज समझिए 590 या 570 कौन से भी लेवल पे कंसोलिडेशन ब्रेक कर कर नीचे बॉटम जाता हुआ चले गया, तो इस बॉटम लेवल पे हमें चाहे वो 590, 570, 540 ये तीनों में कौन सा भी लेवल देखने को मिले, ये होगा हमारा परफेक्ट बाइंग। जब तक इसके अंदर बॉटम नहीं होगा स्टॉक के अंदर स्टैंडर्ड प्रॉफिट निकल के नहीं आएगा। पर सपोज समझिए 590 पे बॉटम जा रहा है तो 570 सपोर्ट हो जाएगा, 540 स्टैंडर्ड प्रॉफिट हो जाएगा। अगर 570 पे जा रहा है तो 540 सपोर्ट हो जाएगा, 510 स्टैंडर्ड प्रॉफिट हो जाएगा। अगर रिवर्सल जो बॉटम जा रहा है आरएसआई का 540 बन चुका, समझिए हमारा बॉटम जो हमारा बाइंग बन चुका, तो 510 सपोर्ट बन जाएगा, 490 स्टैंडर्ड प्रॉफिट बन जाएगा। इस तरीके से स्टॉक काम करता है रिवर्सल ट्रेंड में स्टॉक को स्टैंडर्ड बनाने के लिए। अभी के लिए दोस्तों हमारा 540 तक का लेवल है दोस्तों, हम लोग 540 का ही सपोर्ट लेके चलेंगे, क्योंकि अगर ये 60 टू 70 रुपीज़ गिरा तो स्टॉक के अंदर कैसे भी हमें बॉटम देखने को मिलेगा। तो अगर आप बाइंग करना चाहते हैं Icici Bank के अंदर तो 570 पे बाई करिए, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक रिवर्सल ट्रेंड में, यह रिवर्सल ट्रेंड कभी भी क्लब करेगा ऊपर जाने के लिए, फिर ऐसे डबल क्लबिंग होके ही स्टॉक नीचे जाएगा। और ये रिवर्सल ट्रेंड में अगर लेवल देखने को मिला 570 देखने को मिलेगा और 540 हमारा एवरेज होगा दोस्तों।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
Second March 2021 Tuesday ICICI bank का क्लोजिंग है 610.50 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर थर्ड मार्च 2021 वेनसडे के लिए। वेनसडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेके चल सकते हैं दोस्तों।